अश्कारम लेकम विवर्ज मैं हूँ आपका दोस्त आपका भाई डैश किंग उमीद करता हूँ सब मेरे भाई खेर करियत से होंगे आचा भाई हो इस तरह से आज मैं देख रहा था जी बीप यूएसडी को तो मैंने का चलें आप सब भाईयों को साथ में शेयर करता है चलू है इसमें देखते हैं हमारे पास हमने पहले देखा कि लास्ट जो है मुवमेंट इसकी क्या थी मारकेट की पिछले दिनों से हम देख रहे थे मारकेट ने बेरिश मूव भी दिया अपनी फिर उसके बाद बुलिश स्टार्ट हो गई ठीक है और जब यह आपको नजर आ रह रही है ठीक हो गया तो यहां पे हमें यह जो इस्टैम सिचवेशन है यह देखिए कि भाई यह क्या बन रही है यहां पर देख सकते हैं कि हमें इस वकत यहां पर डॉजी केंडल मिली उसके बाद हमें ठीक ठाक वालियों वाली जो है बुलिश मूवमेंट हमें नजर आई तो उर्शकों देखते हृए हम इसको वह इसको ही घ्रिफ करके देख सकते हैं जो day trader है उनके लिए मैं बात करímगा जो day trader है उसमें वह यहां से यहं तक का मूब ले शकते हैं ठीक हो गया यहां से यहां तक वह प्प्स गेंग कर सकते हैं जयां तक आर्लीस यह इस उमीड है कि इस लेवल तक वो टच करेगी मारकेट और यहां से यहां तक अच्छे फिप्स जो हैं वो गेन किया जा सकते हैं ठीक हो गया तो अब मैं यह समझता हूँ कि अगर हम इसका पूरा स्ट्रक्चर ड्रॉ कर लेते हैं एक मिनट में आप भाईयों को अच्छा जी भाईयों यहां से अगर हम लेते हैं बाय की एंट्री लेते हैं क्योंकि हमने देखा कि डॉजी बनी डॉजी के बाद बुलिश मूव आई और हमने और है भी यह देखें आपका सेंडिंग चैनल स्टार्ट है यहां से मारकेट आई यह वाले रिजिस्टेंस एरि तौह का बन रहे हैं थीग हो गया तो यह चीज़ बन रही है हमारे पास अब इसके बाद नेक्स्ट मारकेट मूव क्या कर सकती है यह यहा तो एक दोबारा से वाहते हमरे यह और यह सेंडिंग चैनल ब्रेक रहीते है押िए आई एगा धर यह री टेस्ट के यहां से भी आपको एक अच्छी मूव मिल सकती हैं यहां से फिर हम डाउन के लिए एंट्री दुबारा ले सकते हैं लेकिन वह भी प्रॉपर एविडेंस के बाद हम यहां से एंट्री ले सकते हैं अपनी सेल की ठीक हो गया अब उसमें यह चीज है भाई हो कि यहां से हमारी पाई की तो एंट्री बनती है अगर हम इसको लेट से इसको यहां से सॉरी यहां से हम इसको लॉंग करते हैं पोजिशन को जो वालवन मार्केट हमारी यहां पर है यहां से हम लॉंग करते हैं उस टॉप लॉस हम अपना तकरीब यहां पर रखते हैं यहां पर और यह हमारी यहां दर की पोजिशन बनती है ठीक हो गया भायू यह हमारा 1.46 रही है रिशो रिस्क रिवार्ट रिशो ठीक हो गया इसमें थोड़ा सा हमारा एच फोर की वज़े से अगर आप देखें तो स्टॉप लॉज हमारा थोड़ा सा ज्यादा बन रहा है ठीक हो गया उसके लिए ह है कि कि क्ल में आज न्यूस भी देख रहा था कल का मुझे तो कोई ऐसे को data नजर नहीं आया कल की डेट का मंडे का तो में इसमें न्यूस भी देक रहा था कि मतलब इतनी कोई खास का व्यूस नहीं है तो यह हम इसके ऊपर trade कर सकते हैं ठीक हो गया अब यह इसमें दोडों दो किसे हो सकते हैं बाई अगर तो यह सेंडिंग ऐसी तरह से रहता है तो possibility है कि यह उपर वाले जो resistance ऐ यह resistance जोने यह भी break ओजा और अगर तो ए ब्रेक होता है तो दैंढ़ी यहां पर री टेस्ट करता है यहां के लिए भी फिर एंट्री देखी जा सकती है बाय के लिए जाया जा सकता है ठीक हो गया लेकिन ज्यादा चैंसे यहीं होंगे कि जिस तरह का यह सेंडिंग चैनल बना हुगा है इसके बीच में मूव करेगी यहां से हो सकता है यूँ जाए मारकेट यहां से नीचे आने की बजाए यहां से बनाए अपना इदर से फिर ब्रेक करें फिर इदर आए फिर इदर जाए और दैन इस तरह ठीक हो गया वायो क्यूंकि यह चीज समझ में भी आती है उसकी रीजन ह है कि अगर हम इसी चैनल को खैस के आगे तक ले जाएं तो आप देखेंगे कि मारकेट इस चैनल के अंदर इस तरह से मूव कर सकती है जैसे कि अभी मैं आपको एच वन में शिफ्ट करके दिखाता हूं अभी तो यह एच फॉर का सारा आप टाइम फ्रेम देख रहे हैं सार देखें यह पहले नीच यहां से ब्रेक हुआ अ गर इसको को अगे लें यहां पर तो यह है introduced inquiet ॐ सहाँ हुआ है यह चानल यह खंडा ब्रेक फिस पॉर्ट यह पर दंब्र देखें तो आपको क्या evidence मिलता है बड़ा मज़े का यहां से भी बहुत मज़े की trade थी यह देखें यह देखें यहां पर भी आपको बहुत प्यारी entry मिलती है engulfing की engulfing candle थी यह engulfing pattern था यहां से भी आप अगर जाते हैं यह stop loss आता है आपका 1-3 की ratio के साथ यह 4 की ratio के साथ जाते तो तकरीबन आप next level तक भी trade करते तो यह बनता था आपका यह level बनता था यह भी बहुत प्यारी entry थी यह जो यह break होने के बाद हमें मिली ठीक हो गया यह था descending channel अब आ गई then यहां से अगर आप entry लेते हैं तो यहां तक at least यह जाएगी ठीक हो गया और अगर इसी तरह यह move करती रहती है channel में तो आपको अच्छे tips जो है वो gain करने को मिल सकते हैं और इससे आप अच्छी earning कर सकते हैं ठीक है तो यहीं पर अपनी video end करता हूं उमीद करता हूं के आप अपना डेर सारा ख्यार रखियेगा अपने भाई को इजाज़त दीजिए ओके जी टेक केर अलाफेज